जैहिन दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से तयारी कर लो शैनल में दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे स्टार्ट किया है UGC.net.jrf और यहाँ पे TGT, PGT का हिंदी सब्जेक्ट से तयारी तो यहाँ पे हम लोग उन हिसाब से तयारी करेंगे जिसी साब से सिलेबस हम गो दिया गया है आयोग ने जिसी साब से सिलेबस जारी किया है उसी परकार से हम लोग यहाँ पे तयारी करेंगे कि NTA अब हमसे question करता है जैसा कि हर बार जो 2021 के पहले जतने भी exams हुए थे उसमें previous question के हिसाब से question NTA पूछता था लेकिन इस बार NTA ने अपना थोड़ा सा pattern बदला है और उसमें क्या किया है उसने deeply questions बहुत पूछे है जैसा कि निबंध या फिर नाटक है उसके पात्रों के बीच के समवाद पूछा है ये पात्र किस से क्या बोल रहा है ये कथन किसका है किस पात्र से है ये पूछ रहा था और पात्रों के अंदर मतलब जो syllabus है जैसे questions जो होते थे वो इस बार deeply हुए हैं सबसे ज़ादा जो उपन नया से questions पूछे गए हैं तो वो उस type के questions भी हम लोग यहाँ पे करेंगे कुछ रचनाय हैं उनको भी हम लोग deeply यहाँ पे पढ़ेंगे तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने पहले unit की इसका नाम है Hindi भाशा और उसका विखास यह पहले unit की पहली class है तो अभी अगर आप लोग त्यारी कर रहे हैं तो लग जाएं ताकि हम exams के पहले पहले यह सारी चीज़ें complete कर लें और दोस्तों मैं एक चीज़ और कहूँगा कि आप लोग अगर त्यारी कर रहे हैं तो सबसे पहले pin और copy लेकर बैठा करें पेन और copy लेकर बैठने से यह होगा कि दोस्तों जो भी important points हैं वो आप अपने notes में copy में लिख लेंगे ताकि आपके notes भी बनते चलें तो यहाँ पे है कि हिंदी का एतिहास एक प्रष्ट भूमी तो सबसे पहले परिचे देख लेते हैं कि विश्व की भाशाओं की संख्या को लेकर विद्वान विभक्त है सामान्यता इसकी संख्या 2796 से 3000 के बीच मानी जाती है कितनी मानी जाती है लगभग 3000 लोग कहते हैं कि विश्व में भाषाएं बोली जाती है संसार की सभी भाषाओं का अध्यन दो प्रकार के वर्गी करण के तहत किया जाता है जितनी भी भाषाओं हैं संसार में मलब विश्व में जितनी भी भाषाओं हैं उन भाषाओं का अध्यन दो प्रकार से किया जाता है आकरती मूलक वर्गी करण और पारिवारिक वर्गी करण के अनुसार तो देख लेते हैं यहाँ पे आधार और आकरती मूलक वर्गी करण का है कि वाक्य रचना और रूप रचना वाक्य रचना और रूप रचना उसी प्रकार पारिवारिक वर्गी करण में रचना तत्तो और अर्थ तत्तो फिर इसका जो दूसरा नाम है वो ये है कि रूपात्मक वर्गी करण, रचनात्मक वर्गी करण, व्याकरणिक वर्गी करण, वाक्यात्मक वर्गी करण, पदात्मक वर्गी करण, पदाश्रित वर्गी करण वही पारिवारिक वर्गी करण का नाम है वनशात्मक वर्गी करण, वनशानुक्रमिक वर्गी करण, कुलात्मक या एतिहासिक वर्गी करण अब बात करते हैं इसके कुछ महत्वपून बिंडू की तो विश्व की भाशाओं का आकरती मूलक वर्गी करण सबसे पहले बार सबसे पहली बार जो किया था वो किया था प्रोफेशर स्लेगल ने किसने किया था यहाँ पर याद रखिएगा प्रोफेशर स्लेगल ने आकरती मूलक वर्गी करण में भाशा के दो भाग किये जाते हैं अयोगात्मक भाशा और योगात्मक भाशा तो एक चीज यहां पर याद करने वाली है वो यह है कि विश्व की भाशाओं का आकरती मूलक वर्गी करण सबसे पहले प्रोफेसर शलेगल ने किया था अब बात करते हैं पारिवारिक वर्गी करण की तो पारिवारिक वर्गी करण में निम्न बातों को आधार बनाया जाता है पदरचना, वाक्यरचना, ध्वनी अर्ध, शब्द और इस्थानिक समीपन तो ये हो गिया दोस्तो विश्व की भाशाओं का वर्गी करण विश्व की भाषा परिवारों की संख्या को लेकर विद्वानों में मत्भेद है भोला नाथ तिवारी और विलहेम वान हमबोल्ड ने भाषा परिवारों की जो संख्या है वो कितनी मानी है? तेरा किसने भोला नाथ तिवारी और विलहेम वान हमबोल्ड ने फ्रीडिश म्यूलर ने भाशा परिवारों के संख्या कितनी मानी है सौ मानी है निर्विवादित रूप से चार भावगोलिक छेत्रों के अंतरगत अठारा भाशा परिवारों को महत्तु दिया गया है तो कितने भावगोलिक छेत्र होते हैं चार और उन चार भाउगोलिक छेत्रों में कितने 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 भाउगोलिक छेत्रों में कि द्रविड परिवार, काकेशी परिवार, बुरुषकी परिवार, उराल, उत्ताई परिवार, चीनी परिवार, जापानी कोरियाई परिवार, अत्युत्तरी, मतलब हाइपस बोरी परिवार, बास्क परिवार, सामी हामी परिवार. ये आती है यूरेशिया में यूरोब और एशिया के छेत्रों में बोली जाने वाली भाशा परिवार फिर है अफरीका भूखंड दूसरा है अफरीका भूखंड इसमें आता है सुधानी परिवार, बंतू परिवार और होतें तोत बुशमेनी परिवार फिर है प्रशान्त महासागरिय भूखंड इसमें मले पुली निशियाई परिवार आता है आस्टेलियन परिवार आता है पापुई परिवार है और फिर है यहाँ पे दक्षिड पूर्व एशियाई परिवार इसके बाद अंत में है अमेरिका भूखंड इसमें अमेरिकी परिवार शामिल है अमेरिकी परिवार ये भाषा परिवार है तो इस परकार से भावगोलिक छेतर के हिसाब से 18 भाषा परिवाओं का वरगी करण किया गया है फिर यहाँ पे दोस्तों दिया हुआ है कि भारोपिय परिवार का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है भारोपिय परिवार के अन्य नाम है इंडो जर्मनिक भारत हित्ती परिवार आर्य परिवार देखे तीन नाम यहाँ पे मिल गए है कौन-कौन से इंडो जर्मनिक, भारत हित्ती परिवार और आर्य परिवार धोनी के आधार पर भारोपिये परिवार की दस शाखाओं को शतम, सतम और कुंतुम दो वर्गों में बाटा गया कितने भागों में? दो भागों में सतम और कुंतुम सतम वर्ग की भाषाएं है भारत इरानी जिसे आर्य कहते हैं बोल्टु, स्लाविक, फिर अर्मीनी और चोथी है अल्बानी, इलीरियन इतने भागों में सतम और की भाषाओं को बाटा गया है फिर केतुम और में आती हैं जर्मनिक, ट्यूटानिक, कोल्टिक, ग्रीक, तोखरी, हिटाइट और इटालिक भारत इरानी के तीन उपवर्गों का उलेख गिरियर्सन ने किया है, जिसमें पहला है इरानी, दूसरा है दरद, और तीसरा है भारतिये आर्य भाषा, किसने किया ये? गिरियर्सन ने, जौर्च गिरियर्सन ने भारतिय आर्य भाषाओं और हिंदी भाषा तो दोस्तों यहां की अध्यन की सुविधा की दृष्टी से भारतिय आर्य भाषाओं के 3500 वर्सों के विकास करम को सामानिता तीन चरणों में विभाजित किया गया है कौन-कौन से चरण है प्राचीन आर्य भाषा 1500 इसा पूर्व से लेकर के 500 इसा पूर्व तक दूसरा है मध्य कालीन आर्य भाषा 500 इसा पूर्व से लेकर के 1000 इस्वी तक और अंत में है आधूनिक आर्य भाषा हैं तो 1000 इस्वी से लेकर के अब तक अब इसमें क्या है भाशा कौन कौन सी है इसमें प्राचीन आर्य भाशाओं में है वैदिक संस्क्रत और लौकिक संस्क्रत और इसका समय क्या है वैदिक संस्क्रत का है पंद्रह सो इसा पूर्व से लेकर के हजार इसा पूर्व तक फिर लौकिक संस्क्रत का समय है हजार इसा पूर्व से लेकर के पान्सो इसा पूर्व तक वहीं मध्यकालिन आरे भाशाओं की जो भाशा है वो है पाली समय है 500 ईसा पूर्व से लेकर के 1 ईस्वी तक प्राक्रत 1 ईस्वी से लेकर के 500 ईस्वी तक अप भ्रंश तथा अवहट 500 ईस्वी से लेकर के 1000 ईस्वी तक फिर आधुनिक आर्य भाशों में हैं हिंदी, बांगला, उडिया, माराथी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, आदी इसका समय है 1000 ईस्वी से लेकर के अब तक तो ये है भारतिय आर्य भाशा और हिंदी भाशा ये भारतिय आर्य भाशाओं को जो तीन चिरण में बाटा गया है उसका टेबल है तो ये भी याद रख लीजेगा इसमें से भी प्रश्न पूछ सकता है फिर दोस्तों बात करते हैं प्राचीन भारतिय आर्य भाशाओं की प्राचीन मतलब वैदिक और लौकिक संस्क्रत तो भारत में भाशा का प्राचीनतम रूप संस्क्रत है भाशिक विशेशताओं के आधार पर इसे दो भागों में बाटा गया है वो है भाशिक विशेशताओं के आधार पर दो भागों में बाटा गया पहला है वैदिक संस्क्रत और दूसरा है लौकिक संस्क्रत वैदिक्स भाषा इसे प्राचीन संस्क्रत भाषा भी कहते हैं प्राचीन संस्क्रत भाषा किसे कहते हैं वैदिक संस्क्रत को इस भाषा में वेद, वेदांग, ब्रामर, आरंड, उपनिशद लिखे गए हैं किसमें ये सब लिखे गए हैं वैदिक संस्क्रत में वैदिक भाशा में कुल 52 धोनिया जिसमें 13 स्वर और 49 वियंजन है का प्रियोग होता है इस प्राशीन भाशा में 3 लिंग, 3 वचन और 8 कारक का उलेख है वैदिक संस्क्रत में कितनी धोनिया है? कुल 52 धोनियों का वर्णन है जिसमें 13 स्वर है और 49 वियंजन है फिर बात करते हैं लोकिक संस्क्रत की भासा विकास में वैदिक संस्क्रत के बाद की अवस्था लोकिक संस्क्रत की है मलब पहले वैदिक संस्क्रत आई उसके बाद लोकिक संस्क्रत आई इस भाशा को संस्क्रत या क्लासिक संस्क्रत भी कहते हैं तो प्रश्न पूछ सकता है कि निम्लिकत में से क्लासिक संस्क्रत किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा लौकिक संस्क्रत को. लौकिक भाषा का भाषिक विवेचन सर्व पर्थम पार्डिनी क्रत आश्टा द्याई में मिलता है। पारड़ीकरत आश्टा ध्याई में इस भाषा में रामायर, महाभारत, अर्थशास्त, नाट्यशास्त, अभिज्ञान शकुंतलम, कादंबिरी, आदी प्रसिद्ध रचनाये लिखी गई हैं। किसमें लिखी गई हैं इस सारी? लौकिक संस्कुरत में, रामायर, महाभारत, अर्थशास्त, नाट्यशास्त, अभिज्ञान, शकुंतलम, कादंबिरी, वैदिक संस्कुरत की चार ध्वनियों के लुप्त होने से लौकिक संस्कुरत में 48 ध्वनिया ही शेस रह गई हैं। विदित है कि इस काल में संस्क्रत भाषा का इसपस्ट वरगी करण मिलना शुरू हो जाता है। किस काल में लोकिक संस्क्रत का जो काल है। फिर आगे बात करते हैं कि मध्य कालीन भारतिय आरे भाषाएं। मध्य कालीन भारतिय आरे भाषाएं इसमें पाली। मध्य कालीन आरे भाषा की प्रथम अवस्था है पाली। पाली को वियुतपत्ती के संदर्व में विद्वानों में बहुत मत्भेद है। जैसा कि पल्ली से पाली शब्द की वियुतपत्ती हुई है। पल्ली का अर्थ है ग्राम इस प्रकार पाली का अर्थ होगा ग्रामीर भाशा कुछ विद्वान पल्ली को प्राक्रत तद्भव रूप मानते हैं उनके अनुसार प्राक्रत से पहले पाइल तथा अंत में इसका पाली हुआ पाली शब्द की वियुत्पत्ती पाटली पुत्र से भी मानी जाती है इस संदर्व में पाली का अर्थ हुआ मगध की भाशा फिर है कुछ विद्वजन पाली को पाठ को रूपांतरित शब्द मानते हैं पाली शब्द का संबंध पंक्ति से माना गया है बुद्ध वचनों में जो पंक्तिया पुर्युक्त की गई है उन्हें भी पाली कहा जाता है और कुछ विद्वान पाली को बौध साहित्य को पालने वाली या रख्षा करने वाली भाशा मान दे फिर है यहां की पाली शब्द की व्यूत पत्ति के संबंध में विद्वानों की जो राय है वो देख लेते हैं की विद्व शेखर भट्टा शार्य मानते हैं पणडिक पंती पत्ती पठ्थी पल्ली और फिर उसका हो जाता है पाली वही मैक्स वालेसर मानते हैं पाटली पाडली पाली पाली फिर भिक्षु जगदीश कश्यप का मानना है की परियाय से पलियाय हुआ फिर पलियाय से पाली आय हुआ और पालियाय से पाली भंडार कर वाकर नागल मानते हैं की प्राकरत से पाकट हुआ पाकट से पाड हुआ पाड से पाउड हुआ और पाउड से पाली भिख्षु सिधार्थ मानते हैं पाठ से पाल हुआ पाल से पाली हुआ और आली से पाली हुआ कोसंबी कोसांबी मानते हैं कि पाल से पाली हुआ और उदह नारायरतिवारी का मानना है कि पा धन ली उसको मिला कर उन्होंने पाली माना है अब बौध धर्मे से संबंधित ये तीन महत्पूल ग्रंत है पाली में है जो की सुत्त पिटक बुद्ध के उबदेशों का संग्रा है इसके अंतरगत पांच निकाय आते हैं पहला खुद्धक निकाय, दीग निकाय, मंझिम निकाय, संयुक्त निकाय और अंगुत्तर निकाय ये पांच निकाय किसमें आते हैं सुत्त पिटक में फिर है विनय पिटक इसमें संग संचालन के लिए दी गई सिक्षाओं का संकलन है विनय पिटक में निम्न ग्रंत हैं महावग, चुल्वग, पाचितिय, पाराजिक और परिवार फिर है यहाँ पे अभिधम पिटक इसमें धर्मों का विशद और दार्शनिक विसलेशन किया गया है अब यहाँ पे बात आती है पाली से संबंधित कुछ महत्पूर्ण ग्रंथ कौन-कौन से है पाली से संबंधित महत्पूर्ण ग्रंथ तो यहाँ पे गरंथ दिया हुआ है, रशाइता दिया हुआ है, समय दिया हुआ है और उससे महतपूर्ण संबंधित बिंदू तो सबसे पहले है अट कथा साहित, इसमें आचार्य बुद्ध घोष की ये रशाइता है, समय है पाँचवी सदी फिर है विसुद्धी मग, इसके रचाइता है आचार बुद्ध घोष, पाँचवी सदी इसका समय है कच्चायन व्याकरण, इसके रचनाकार है महा कच्चायन, सात्मी सदी इसका समय है और इसमें 675 सूत्र है मोگलान व्याकरण इसके रचाईता है मोगलान समय है बारवी सदि और इसमें 817 सूत्र है अंत में है सद्यनीती व्याकरण ये अगवण्ष की रचना है अगवण्ष का गृंध है इसका समय है 1154 इसमें 27 अध्याय और 1341 सूत्र है विशुद्धी मग को बौद सिधानतों का कोश भी कहा जाता है इसे सुसंधी कप और कच्चान गंध भी कहा जाता है यहाँ पाली का सर्वस्रेष्ट व्याकरण माना जाता है काुनसा विशुद्धी मग पाली की विशेषता है अब ध्वनी संरचना संबंधी विशेस्ता है पाली की कच्चायन के अनुसार पाली में 41 ध्वनिया है जिसमें 800 तथा 33 वियंजन है मोगलान के अनुसार पाली में ध्वनियों की संख्या 43 है जिनमें 10 स्वर और 33 वियंजन है स्वर्ण यहां पे हैसु स्वर है आ, ई, उ, ए, ओ दीर्ग स्वर है आ, ई, उ, ए, ओ और व्यंजन्वर्ण है संस्कृत के इशी और ल्रा पाली में समाप्त हो गए है शा, सा, का, सा हो गया है जैसे शिश्या, सिश्यो ठीक है, तो यह है पाली में प्रियुक तो वर्ड अब बात करते हैं दोस्तों पाली की व्याकरणिक सनरचना जो इंपोर्टन पॉइंट्स हैं वही यहां पे पढ़ते हैं तो पाली संस्क्रत के नपुनसक लिंग का लोप होने लगा है अधिकतर वियंजनात, प्रतिपादित, सुरान्त होने लगी हैं इस प्रकिरिया में अंतिमहलन्त वयंजन हटने लगा है जैसे जगत का जग हो गया है, राजन का राज, चल का चल विभक्तियों और परसरगों की जटिलता को दूर करने का प्रयास अन्य तरीकों से भी हुआ है तो यहाँ पे अभी ऐसा कुछ नहीं है जो की important हो हमारी परिश्या से ले करके प्राक्रत के बारे में देख लेते हैं कि प्राक्रत, पाली के बाद प्राक्रत, मध्यकालिन आरे भाशा की दूसरी अवस्था है, पहली अवस्था है पाली दूसरी अवस्था प्राक्रत मोटे तोर पर प्राक्रत का समय सन एक इस्वी से पांसव इस्वी तक माना जाता है कब से? एक इस्वी से लेकर के पांसव इस्वी तक प्राक्रत के विकास की अवस्थाओं को किशोरी दास वाजपई आदी वयाकरणों ने तीन चरणों में बांट कर रखा है पहला है प्रथम प्राक्रत प्राक्रत प्राचीन प्रचलित जन भाशा है नमी साधुने प्राक्रत के संबंध में लिखा है प्राक पूर्व क्रतम प्राक्रत अर्थात पहले से बनी हुई भाशा प्रथम प्राक्रत फिर है दुतिय प्राक्रत कुछ विद्वान ऐसा मानते ह कि संस्कृत भाशा के सर्णी करण के कारण प्राक्रत भाशा बनी है। हेम चंद्र ने इस पर लिखा है कि प्रक्रती संस्कृतम तत्र भवं तत आगतम वा प्राक्रतम अर्थात प्रक्रती का मूल संस्कृत है और जो संस्कृत से आगत है वा प्राक्रत है। दुतिये प्राक्रत को साहित्तिक प्राक्रत भी कहते हैं फिर तीसरा भाग है तिर्तिये प्राक्रत प्राक्रत के बाद की भाशा अपभरंश को कुछ विद्वान तिर्तिये प्राक्रत कहते हैं सामान रूप से वर्तमान काल में प्राकरत नाम उस भाशा के लिए रूड हो गया जो इस्वी सन की शुरुवात से पांच्वी शताबदी तक प्रवक साहितिक भाशा के रूप में प्रशलित रही है निस्कर्षता प्राकरत की प्रथम अवस्था है पाली प्राकरत की दुती अवस्था है प्राकरत और प्राकरत की तिर्थी अवस्था है अपभरंच तो ये चीज़ याद रखिएगा प्राकरत की प्रथम अवस्था पाली प्राकरत की दुती अवस्था प्राकरत प्रचना संबंधित विशेष्ता हैं इसमें प्राकरत की ध्वनी संरचना पाली के समानी है जो बातें पाली से अलग है वो इस प्रकार है तो यहां पर उस सारी चीजें हमें देखने की दोस्तों जरूरत नहीं है यहां पर फिर देख लेते हैं प्राकरत के भेद देख लेते तो विद्वान दिये हुए हैं, गरंथ दिये हुए हैं और प्राकरत के उसमें भेद दिये हुए हैं तो भरत मुनी विद्वान है और इनका गरंथ है नाट्य शास्त्रों और इसके प्राकरत के भेद हैं इसमें मुख्यताह, प्राकरताह, मगदी, अवंतिजा, प्राच्या, सूरसेनी, अर्दमागदी, बाहलीक, और दक्षिडार्थ, महरास्ट्री, गौड, विभाशा, शबरी, अभीरी, चंडाली, सच्री, द्राविडी, उद्रजा, वनेच्री ये प्राकरत के भेद हैं, किसमें नाटिशास्त्र ग्रंथ में जोकी रचना है, ग्रंथ है भरतमुनी का फिर है वररुची, इनका गरंथ है प्राकरत प्रकाश, इसमें प्राकरत के भेद बताए गए है शौरसेनी प्राकरत, महारास्ट्री प्राकरत, मागधी प्राकरत और पैशाची प्राकरत फिर नीचे दिया हुआ है हेमचंद्र हेमचंद्र का ग्रंध है प्राक्रत व्याकरन इसमें प्राक्रत के भेध है आरशी मतलब अर्ध मागधी चूली का पैशाची और अपब्रंश चूली का पैशाची को दंडी ने भूत भाशा कहा है तो अगर प्रश्ण पूछता है कि निमलिकित में से भूत भाषा कौन सी है तो चूली का पैशाची हेम चंद्र को प्राकरत का पारणी कहा जाता है ये भी एक प्रश्ण है जो कि कई बार पूछा भी जा चुका है कि प्राकरत का पारणी किसे कहा जाता है तो याद इनका ग्रंथ है प्राक्रत व्याक्रण फिर है कि अपभ्रंश मध्य कालीन आर्य भाशा की तीसरी अवस्था पहली पाली दूसरी प्राक्रत और तीसरी अपभ्रंश अपभ्रंश मध्य कालीन और आधूनिक आर्य भाशाओं के बीच की कड़ी है भाशा के अर्थ में इसका प्रियोग छटी शती से होने लगा था अपभ्रंश को अवहंस ग्रामीड भाशा देशी भाशा आभीर आभी रोकती आदी नामों से जाना जाता है तो ग्रामीड किसे कहते हैं अपभ्रंश को वाक्य पदियम में भर्त हरी ने बताया कि सरवप्रथम व्याडी ने संस्कृत के मानक शब्दों से भिन संसकार चियुत ब्रष्ट और अशुद्ध शब्दों को अपभ्रंश कहा है व्याडी का ग्रंथ लक्षश्लो का त्मक संग्रह पंत जली ने अपभ्रंश का प्रियोग अपशब्द के समानार्थक रूप में किया है डॉक्टर उदेनाराण तीवारी और भोलानात तीवारी के अनुसार अपभ्रंश शब्द का भाशा के अर्थ में प्रियोग सरवप्रथम चंड छटी शदी ने अपने ग्रंथ प्रा के शिला लेख में मिलता है जिसमें उसने अपने पिता गुसेन विक्रम संवत 650 से पहले को संस्क्रत प्राकरत और अपभ्रंश तीनों का कवी कहा है फिर है कि विद्वानों द्वारा अपभ्रंश के लिए प्रियोगत शब्द कौन-कौन से हैं तो यहां पे है आचारे दं आचारे दंडी ने कहा आभीरों की भाषा और आभीर भरत्मुनि ने कहा आभीरोकती वाग्य भट और हेमचंद्र ने कहा ग्राम भाषा कीत ने अपभ्रंश का संबंध आभीरों तथा गुर्जरों से माना है रुद्रत ने काव्या लंकार में जिन छे भाषाओं का उल्ले किया उसमें अपभ्रंश भी सम्मिलित है दामोदर पंडित ने उक्ति व्यक्ति प्रक्रण में कोसल की भाषा को अपभ्रष्ट कहा है गिरियर्शन, पिशेल, भंडारकर, चटरजी, वुलनर आदी विद्वानों ने अपभ्रंश को देश भाषा माना है जबकि कीत, याकोबी, जियू, लबलाख, अल्स, अल्सडार्फ, आदी विद्वानों ने अपभ्रंश को देश भाषा नहीं माना है वही महाकवी काली दास्कรत, विक्रमो वर्शियम के चतृर्थ अंक में अप्धरंश के कुछ छंद मिλते हैं अब बाद कर लेते हैं विबिन विद्वानों के अनुसार अप्धरंश के भेद विद्वान है नमी साधु अपभरंश के भेद है उपनागर आभीर ग्राम में मारकंडे है इनकी ग्रंथ है इनका पुस्तक है प्राकरत सर्वसु इसमें अपभरंश के भेद उन्होंने नागर उपनागर ब्राचड माना है फिर है याकोबी इनका ग्रंथ है सन्त्यूकुमार चर्यू की भूमिका इसमें उन्होंने अपभरंश के भेद बताए है पूर्वी पश्चिमी दक्षणी और उत्तरी तगारे इनकी पुस्तक है historical grammar of अपभरंश इसमें उन्होंने अपभरंश के भेद पूर्वी पश्चिमी और दक्षणी माने है फिर है नामवर सिंग इन्होंने पूर्वी और पश्चिमी अपभरंश के भेद बताए है फिर यह है कि इनको यह भी कहा जाता है नागर को गुजरात की बोली उबनागर को राजस्थान की बोली ब्राशड को सिंध की बोली कहा जाता है अब भ्रंश की कुछ रचनाएं हैं पउम चरियू आठवी शदी रचनाकार हैं सुयम्भू इसमें नब्बे संधियां तथा पांच कांड हैं राम कथा का विशाल प्रबंध काववे है ये क्या पउम चरियू फिर है महापुराण दस्वी शती पुस्पदंत रचनाकार हैं इसमें 102 संधियां 63 महापुरुसो का चरित्र वर्ण इसके दो भाग हैं आदी पुराण और उत्तर पुराण फिर है दोस्तों डॉक्टर हर्देओ बिहारी ने सात्वी शती से ग्यार्वी शती तक के समय को अपभरंश का स्वर्ण काल किस ने कहा है तो वो कहा है हर्देओ बिहारी ने ठीक है और समय क्या है सात्वी सती से ग्यार्वी शती के बीच के समय को हर्देओ बिहारी ने अपभरंश का स्वर्ण काल कहा है फिर है डॉक्टर सुनीती कुमार चटरजी और धीरेंदर वर्मा ने अपभरंश को भारती आरेभाशा के विकास की एक इस्थिती माना है इनके अनुसार 6 से 11 शती तक प्रती एक प्राकरत का अपना अपभरंश रूप रहा होगा वहीं धीरेंदर वर्मा ने यह भी माना है कि प्रती एक प्राकरत की एक अपभरंश रही होगी इस दरश्टी से वे अपभरंशों की पांच इस्थिती स्थिती स्वीकारते हैं कौन कौन सी स्थिती हैं वो यहाँ पे दी हुई है अब बात करते हैं अवहट की अवहट भाषा का समय 920 से लेकर के 1120 तक निश्चित किया गया है साहित में 14 शती तक इसका प्रियोग होता रहा है अवहट भाषा अपभरंश और पुरानी हिंदी के बीच की कड़ी मानी जाती है ये कथन है सुनीती कुमार चटर जी का अवहट शब्द का सरप्रथम प्रियोग वर्ण रतनाकर जयो तिरीशुव ठाकुर की ये रचना है ग्रंथ है इसमें मिलता है संदेश रासक अदहमार की रचना है में अवहट का उलेख मिलता है प्राकरत पैंगलम के टीका कार वन्शी धर ने इसकी भाषा को अवहट माना है विद्यापती ने कीरती लता की भाषा को अवहट कहा है भोला नाधतिवारी ने अपभरंश और अवहट को एक ही भाषा माना है अपभरंश का विकास और हस के रूप में हुआ है और अपभरंश्ट का विकास और हट के रूप में कुछ विद्वान इन्हें और हट का ग्रंथ मानते हैं ग्यानेश्वरी संत ग्यानेश्वरी की है राउल वेल ये रोडा कभी की है फिर है पुरानी प्रारंभिक हिंदी या प्रारंभिक हिंदी चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने परवर्ती अपभरंश को ही पुरानी हिंदी कहा है तो ये देखी जो छोटे छोटे पॉइंट्स है न ये भी प्रश्न बन सकते हैं ठीक है, मतलब अब यहाँ पे यह हो गया कि पुरानी हिंदी किसने कहा है, परिवर्ती अपभरंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है, तो यादर कियेगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, या फिर चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसे पुरानी हिंदी कहा है, तो वो यहाँ परिवर्ती अपभ्रंश को फिर है आठवी से नौवी शताब्दी में सिद्धों की भाषा में हमें अपभ्रंश से निकलती हिंदी इस्पष्ट दिखाई पड़ती हैं। कुछ विद्वानों ने पुस्पदंत को हिंदी का कवी कहा है लेकिन वे निसंदे अपभ्रंश के कवी हैं। उनकी क्रतियों में कहीं कहीं विकास मान हिंदी के प्रियोग अवश्य मिलते हैं। प्रारूप दिखाई पड़ता है। एक मात्र ऐसी क्रति है जिसमें एक भाशा के लक्षन मिलते हैं। अवधी खड़ी बोली और दखिनी किसी का भी एक भाशी ग्रंत। बारा सो पचास इसवी से पहले का उपलब्ध नहीं है और यही तीन भाशाएं ऐसी हैं जिनकी परमपरा आगे चली है। अब चार्ट देख लेते हैं यहाँ पर अपभरंश आवहट और पुरानी हिंदी का संबंध। तुलना का आधार है अपभरंश भाशा है आवहट है और पुरानी हिंदी है। ए और ओ का प्रियोग अपभ्रण्ष में आय और ओ का अभाव है अवहट में आय और ओ मिलने लगते हैं यथा बैल चौड़ा आदी और पुरानी हिंदी में आय और ओ का अत्यधिक प्रियोग हुआ है जैसे मौर चखै आदी इसी प्रवत्ती का और अधिक विकास हुआ है विकास की यही प्रक्रिया चलती रही है फिर दुवित्वी करण हुआ दीरगी करण की प्रवत्ती यह चीज़ें उतनी पढ़ने की नहीं है दोस्तों तो यह उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ठीक है फिर आगे देखते हैं तो आगे कुछ ऐसा नहीं है जो हमें पढ़ना चाहिए यहां पे अंतर ही दिया हुआ है आवहट पुरानी हिंदी और अपभरंश में उपभरंजानी है तो दोस्तों यह क्लास जो हमारी पहली क्लास है यूनिट फॉस्ट की पहली क्लास वो यहां पे समापत होती है दूसरी क्लास में इस से आगे के जो टॉपिक हैं अभी तो हमारा इसी योनिट में कई सारी क्लासेश होंगी और यह ज्यादवाद से जит झाल